Hello friends, welcome back to my channel. मैं ममता दिल से स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। कैसे हैं आप लोग? मैं तो बहुत ठीक हूँ, आशा करती हूँ आप लोग भी बहुत ठीक होंगे। तो चलिए बनाते हैं आज बहुत ही ईजी और बहुत ही टेस्टी छोला भटूरा। तो मैंने काबुली चने को तीन घंटे पहले ही भिगो के रख दिया था। मैं छोला भिगोना भूल गई थी, इसलिए तो गर्म पानी में भिगोया था। और गर्म पानी में भिगोने से काबुली चना बहुत ही अच्छी तरीके से फूल के तैयार हो जाता है। इधर मैंने दो तीन छोटी मतलब मीडियम साइज़ की प्याज ली है और दो टमाटर। टमाटर भी बहुत बड़े नहीं हैं, हाँ बहुत छोटे भी नहीं हैं। इस समय देसी टमाटर बहुत आ गए हैं जिनमें टेस्ट और जूसीपन बहुत रहता है। तो थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा लहसुन लिया। अदरक को मैंने घिस लिया क्योंकि मुझे इस सबको पीसना नहीं है, कुछ भी ज़्यादा मेहनत नहीं करना है। वैसे तो एक बात है, इस तरह से छोला बनाने में हमें ज़्यादा बर्तन की भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस एक कुकर में ही छोला बन के तैयार हो रहा है। साथ ही साथ मैं बनाने जा रही थी kheer, जो कि आज मैं पहली बार मिट्टी के बर्तन में बनाने जा रही थी। इस समय बहुत ट्रेंड चला है कि मिट्टी के बर्तन में खाना बनाने का। वैसे मैं तो सोच रही हूँ कि अब मैं सारा कुछ कुछ मिट्टी के बर्तन में बनाया जाए, मगर पहली शुरुआत मैं kheer से ही करूँगी, क्योंकि कोई भी काम शुरुआत जो करते हैं वो मीठे से ही बना के करते हैं। तो मैंने kheer रख दी है मिट्टी के बर्तन में दूध को खौलने के लिए। इधर कुकर चढ़ा दिया है, उसमें सरसों का तेल और जीरा डाला। इसी कुकर में ही मैं पूरा का पूरा छोला बना के तैयार कर दूँगी और जिसे ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेंगी। थोड़े से गरम मसाले, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च, इसे मैं तेल के ही साथ डालूँगी। इस तरह डालने से गरम मसालों का फ्लेवर बहुत अच्छे से तेल में चाहे किसी भी चीज़ में अच्छे से आ जाता है। तो ये मैंने बड़े बड़े पीसेस में टमाटर, प्याज को काट लिया, लहसुन भी खड़े ही डाले गए और अदरक को बस घिस लिया गया क्योंकि वो कलछुल से होने के बाद भी मैश नहीं होगा। बस इन सबों को थोड़ी देर बस एक से दो सेकंड ही फ्राई करेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक और थोड़ा सा पानी डाल के कुकर को सीटी लगाने के लिए डाल देंगे। थोड़ा सा पानी मतलब बिल्कुल आधी कप के बराबर ही पानी डालेंगे ताकि ऐसा ना हो कि जब तक हमारा टमाटर गले तब तक कुकर में जलने लगे। इस वजह से थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि भाप बन के और ये अच्छी तरीके से सीटी बनने लगे और ये पक जाए। इधर मैं कटोरी में सारे मसालों को भी निकालूंगी। इस तरह से मसाले निकाल के रखने से फिर आपको तुरंत के तुरंत खोजना नहीं पड़ता और सारे मसाले याद से पड़ जाते हैं। तो मैंने थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च ली, थोड़ी सी धनिया पत्ती, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा छोला मसाला लिया। इन सबों को मैं पानी भिगो दूँगी। इधर दूध भी खौल गया है तो मैंने थोड़े से चावल, जो कि मेरे पास थोड़े महीन वाले चावल होते हैं, काले नमक उसे धुल के रख लिया था, उसकी स्मेल भी बहुत अच्छी आती है। वैसे तो मिट्टी के बर्तन से वैसे ही बहुत अच्छी स्मेल आ रही थी। इधर मसालों को मैंने पानी में भिगो के रख दिया, उधर दूध भी, kheer भी चढ़ा दी। अब चलिए बनाते हैं भटूरा। भटूरा बनाने के लिए मैंने दो कटोरी आटा और दो कटोरी, एक कटोरी के लगभग मैदा लिया है। थोड़ी सी सूजी लेंगे और थोड़ा सा नमक और चीनी डाल देंगे। इसको हम चुटकी भर सोडा डाल के आटा गूंद लेंगे। बहुत ही अच्छे से भटूरा बन के तैयार हो जाता है। अगर आपके पास इस समय दही चाहे कुछ नहीं है तो भी काम चल जाएगा। बस हल्का सा तेल डालेंगे, इसको मिक्स करेंगे और आटा गूंद लेंगे। नॉर्मल पानी से ही मैं आटा गूंद के रख दूँगी। हाँ बहुत लोग दही से भूनते हैं। मेरे पास आज दही नहीं थी, मगर ऐसा तो नहीं कि अगर कोई चीज़ ना रहे ना रहे तो हम उसको बनाएँगे नहीं। तो इधर आटा गूंद के मैंने रख दिया है और इसको फिर जब गूंद जाए तो उसके बाद थोड़ा सा तेल लगा के फिर से गूंद मतलब अच्छे हाथों से मसलेंगे ताकि भटूरा आपका खूब अच्छे तरीके से फूले और सॉफ्ट बने। लास्ट में मैं आपको दिखाऊँगी मेरा भटूरा कितनी अच्छी तरीके से फूलेगा और बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। सूजी डालने से उसमें एक क्रंच भी आएगा तो इसको ढक देंगे। इधर जो है प्याज और जो टमाटर मैंने गलने के लिए रखा था वो भी हो गया था। इधर दूध में भी उबाल आ गया है। दूध मिट्टी मतलब मिट्टी के बर्तन गर्म होने में तो टाइम लगता है, मगर जब गर्म हो जाता है फिर उसके बाद बहुत ही दिक्कत होती है क्योंकि वो जल्दी ठंडा ही नहीं होता है। मैं बहुत ही कम आँच पर उसकी रखी थी, मगर फिर भी लग रहा था दूध गिर जाएगा, इसको बार बार चलाना पड़ा था। इधर देखिए प्याज टमाटर जो है वो भी बहुत अच्छी तरीके से मतलब पेस्ट की तरह हो गया है। बस दो तीन सीटी लगाने में ही प्याज टमाटर बड़े बड़े पीसेस में कटे रहते हैं तो वो बहुत अच्छे तरीके से गल जाते हैं। तो उन्हें मैंने कलचुल के मदद से ही पेस्ट बना लिया और दो तीन लाल मिर्च डालेंगे क्योंकि मैं लाल मिर्च पहले नहीं डालू थी क्योंकि मसलते समय लाल मिर्च मसल जाएगा और पूरा तीखा हो जाएगा। इस वजह से मैं थोड़ा सा ही जब प्याज टमाटर को मसल लें उसके बाद ही लाल मिर्च खड़े डालेंगे। अगर आप चाहें तो इसकी जगह हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। इस तरीके से जो हमने मसाले भिगो के रखे थे वो भी डाल देंगे और उसके साथ खूब अच्छे तरीके से मसाले को भूनेंगे। जब ये सब भून जाएगा तो जो चना भिगो के रखे थे उसको डाल देंगे। थोड़ा पानी के साथ ही डालेंगे। अब बस कुछ नहीं करना है, बस कुकर बंद कर देना है और सीटी कर लगा देना है। चार पाँच सीटी तो लगानी पड़ेगी। हाँ बस मटर बहुत अच्छी तरीके से हो जाएगा और आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। ये छोला बन के बहुत तैयार, अच्छे से तैयार हो जाता है। इधर मेरी kheer भी बन के तैयार हो गई थी। बस हाँ ये था, इसको चलाना बहुत पड़ा था। वैसे भी किसी भी चीज़ में kheer बनाए तो चलाना तो पड़ता है। इसके साथ मैंने थोड़ा सा केसर डाल दिया था। केसर की स्मेल और कलर से kheer बहुत अच्छी बन के तैयार हुई थी। और kheer को चलाते रहेंगे ताकि वो नीचे चिपके नहीं, क्योंकि चावल जो होता है वो नीचे चिपक जाता है और इस मिट्टी के बर्तन में फिर उबाल आने लगती है और ये गिरने लगता है। तो हम उसमें डाल देंगे थोड़ी सी चीनी, क्योंकि इसमें खुद ही में मिठास थी, इस वजह से चीनी हम थोड़ी ही डालेंगे। और ये देखिए मेरी कितनी ही रबड़ी की तरह kheer बन के तैयार हो गई थी। बस खाना बन के तैयार हो गया, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी और ना ही किचन भी गंदा हुआ। तो कुछ ही मेहनत, कुछ ही मतलब टिप्स एंड ट्रिक्स से बहुत ही आसानी से हम छोला बना के रख सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो इसको मैं तो थोड़ी देर तक कम आँच पे रख दूँगी ताकि kheer और रबड़ी की तरह हो जाए। ये देखिए मेरा छोला बन के तैयार हो गया, ये बिल्कुल ही गल चुका था।
तो इसको हम डिश आउट करते हैं और हरी धनिया से गार्निश करते हैं। देखिए गर्मा गर्म छोला देख के ज़रूर आप लोग के मुंह में पानी आ गया और आज आप भी जाएंगे मेरी तरह से ये छोला बनाने के लिए। तो इधर मैं भटूरा भी छान लेती हूँ, क्योंकि मेरे बच्चों के तो मुंह में पानी आने ही लगा था, क्योंकि उनकी ये फेवरेट डिश है, उन्हें छोला भटूरा बहुत पसंद आता है। वैसे गर्मी में भी हम खाते तो ज़रूर हैं, मगर जितना आसान जाड़े के मौसम में बनाना होता है उतना आसान गर्मी के मौसम में नहीं रहता है। इस वजह से जाड़े में बनाना भी आसान है और खाना तो हर मौसम में ही अच्छा लगता है। तो छोला भटूरा देखिए कितनी अच्छी तरीके से फूल के तैयार हो रहा था। तो भटूरा भी तैयार हो गया था और छोला और kheer भी बहुत अच्छी सी टेस्टी सी तैयार हो गई थी। वैसे तो छोला बहुत टेस्टी हो गया बना था, मगर जो आज का ही वो थी kheer, क्योंकि इस मिट्टी के बर्तन में kheer बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हो गई थी। उसमें जो इस सोनी सोनी सी महक आ रही थी उससे बहुत अच्छा लग रहा था। और Chhole Bhature बने और उसके साथ पापड़ और अचार न रहे ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो ये देखिए kheer कितनी अच्छी बन के तैयार होती हो गई थी। और ये रहा मेरा बहुत ही टेस्टी सा Chhole Bhature और साथ में पापड़, सलाद और चटनी। चटनी मैंने एक दिन पहले ही पीस के रख ली थी। ये चटनी जो दही के साथ पीस के रखी जाए उसका कलर नहीं जाता और टेस्ट भी कई दिनों तक बना रहता है। आप एक हफ्ते तक आराम से इस चटनी को रख सकते हैं। तो चलिए अब लगाते हैं थाली, छोला भटूरा, साथ में प्याज और टेस्टी सी kheer. Kheer तो मतलब कह-, कहना ही नहीं था, जो भी खाया बस तारीफ़ ही करता रह गया, क्योंकि इस बर्तन में kheer बहुत ही अच्छी बन के तैयार हुई थी। अब तो मैं सोची हूँ जब भी kheer बनाऊँगी तो इस मिट्टी के बर्तन में ही बनाऊँगी। वैसे अब मैं मिट्टी का बर्तन एक दो लेके आऊँगी ताकि एक बार कुछ ना कुछ ट्राई करूँ। सुनती हूँ दाल भी इसमें बहुत अच्छी होती है। तो अब हम थाली लगाते हैं और चलिए जाएँ इंजॉय करते हैं अपनी विंटर के स्पेशल थाली, क्योंकि जाड़े के मौसम में पूड़ी पराठा भटूरा खाने का अलग ही मज़ा है। और ये रहा मेरा तंदूरी प्याज, जो कि बहुत टेस्टी लगता है Chhole Bhature के साथ। और, और ये चन-, तंदूरी चटनी जो होती है, जो तंदूर के साथ मिलती है पनीर टिक्का के साथ, उसके साथ तो भटूरा खाने का एक अलग ही मज़ा था। तो आपको मेरे आज की ये रेसिपी कैसी लगे, अगर थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वाले व्लॉग में। बाय।